सर, रूस यूक्रेन युद्ध के ताज़ा हालात क्या हैं? Moscow तक यूक्रेनी ड्रोनों का पहुंचना क्या पुतिन की कमजोरी का प्रतीक नहीं है? एक खबर मैं ये भी देख रहा था कि ब्लिंकन ने कहा है कि जो यूक्रेन है, Russia ने जितना इलाका कब्जाया था उसमें से आधा वापस ले चुका है। एक खबर ये भी आई कि शायद अगले कुछ महीनों में पुतिन चीन की यात्रा पर जा सकते हैं। तो कैसे आप इन सब चीज़ों को जोड़कर देखते हैं?
देखिए, अभी जहाँ तक <clears throat> पहले हम लोग बात करते आए हैं कि अभी तो बहुत स्लो चल रहा है वहाँ पर, और ये खबर तो गलत है कि उन्होंने आधा ले लिया है, सबको तो ग्राउंड पर है कि <clears throat> total जो है पाँच से सात परसेंट ज़मीन <clears throat> शायद इन्होंने यूक्रेन ने ली है।
जी। जी।
पच्चीस परसेंट देखिए रूस ने कब्जा कर लिया था, पच्चीस परसेंट शायद पाँच परसेंट तक की जो है अभी भी जो मैप्स आ रहे हैं और जो ग्राउंड सिचुएशन है उसके हिसाब से ही है।
जी। जी।
और जो अभी के हालात हैं अगर आप देखें तो चार चीज़ें मेन जो अभी हैं वहाँ चल रही हैं।
जी। जी।
वो एक तो ग्रेन डील है जो जिसके हिसाब से सब कुछ अभी सारे देशों की चिंता बढ़ी है, यूएनओ से लेकर के अफ्रीकन कंट्रीज हैं बाकियों की।
जी। जी।
दूसरा जो है यूक्रेन का आ, पहले काउंटर ऑफेंसिव चल रहा था, अब बोला गया है कि यूक्रेन ने अपना दूसरा काउंटर ऑफेंसिव चालू किया है, क्योंकि पहले काउंटर ऑफेंसिव जो दो महीने चला उसमें कुछ उनको मिला नहीं, कोई चीज़ नहीं हो हो पा, मिल पाई।
जी। जी।
और जो तीसरी चीज़ है वो है रूस जो कर रहा है अटैक। हम पहले भी कह रहे कहते रहे हैं कि कुछ महीनों से रूस जो है आ, मिसाइल्स और आर्टिलरी और इन्हीं के साथ अटैक कर रहा है। ग्राउंड फोर्सेस हैं लेकिन कम चल रही हैं, डोनेस्क में या ओडेसा, ओडेसा में तो हो नहीं रही है, डोनेस्क बखमुत इन्हीं में <clears throat> जो चली और महीनों से वो चले जा रहा है, उसमें कोई बहुत ज़्यादा गेन और वो नहीं है किसी का। और चौथी जो चीज़ है वो है पुतिन अपनी पकड़ जो है रूस में मजबूत कर रहे हैं, कर भी लिए हैं।
जी।
जो पहले सोचा जा रहा था कि वैगनर के रिवोल्ट से या ये नहीं, जो इतने बड़े गेंस नहीं मिल रहे हैं लड़ाई में, लेकिन वो नहीं है। और जो देखने को मिल रहा है कि वो जो है अभी भी अपनी सीट पर हैं, काबिज हैं और कब्जे में हैं। अब ग्रेन डील का आप हमको पता ही है कि देखिए दो महीने के लिए सत्रह मई को ये ख़त्म हो रहा था और दो महीने के लिए इन्होंने एक्सटेंड कर दिया था पुतिन ने।
और शुरू से वो कहते आ रहे थे कि डील में जो मेन इश्यूज थे उनके कि जो चीज़ें रूस के लिए थी, जैसे उनका था कि इनका इनकी ग्रेन्स उसी और फर्टिलाइजर्स उस हिसाब से जाने चाहिए, और ये था मेन चीज़ थी लेन देन वाला, क्योंकि स्विफ्ट से इनको निकाल दिया था जो इंटरनेशनल <clears throat> मॉनेटरी एक्सचेंज का है, डीलिंग का था, तो वहाँ से रूस को इन्होंने सैंक्शन लगा के निकाला था, तो पैसे फिर इनके आ जा नहीं पा रहे थे। तो एक वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी, तो जिसको इन्होंने बोला था कि हमें वो होना चाहिए, इनका जो एग्रीकल्चरल बैंक है रशिया का एग्रीकल्चरल, हाँ, उसको जो है उसमें शामिल होना चाहिए, ये मना नहीं किया था, इस वजह से इन्होंने बिल्कुल अभी रोक दिया है। और इसकी वजह से ऑलरेडी जो दाम हैं, इसके प्राइसेस हैं, वो पाँच से दस परसेंट तक तो बढ़ ही गए हैं ऑलरेडी इसी वजह से। हालांकि अभी शॉर्टेज उतनी नहीं आई है, लेकिन प्राइसेस तो आपको पता है, और ये प्राइसेस का सबसे ज़्यादा नुकसान नेचुरली जो पुअर कंट्रीज हैं, अफ्रीकन कंट्रीज है या अंडर डेवलप्ड कंट्रीज हैं या डेवलपिंग कंट्रीज हैं, उनके ऊपर आ रही है, इंक्लूडिंग ये यूरोप में भी आ रही है उनको ही प्रॉब्लम आ रही है।
जी,
कहाँ यहाँ तक जा रहा है, क्योंकि ग्रे अभी बंद हो गया है तो ग्रेन्स एक्सपोर्ट का जो रास्ता है या तो लैंड रूट से जो पोलैंड के थ्रू ही जाना है और पोलैंड का जो पोर्ट है वहाँ से ब्लैक सी में वहाँ से जाएगा, या ये इसके यहाँ स्लोवानिया है उसके जो है एक पोर्ट है वहाँ से जा सकता है।
जी, जी,
लेकिन वहाँ तक इतना grain by train by railway और बाई रोड ले जाना मुमकिन नहीं है, जो इतना इजी था यहाँ <clears throat> Odesa port पर ले आना तो ये जो चीज़ें हैं ये बहुत मुश्किल वाली, हालांकि अभी वो ट्राई कर रहे हैं उसी रूट से बाई रोड लेके जाने के लिए।
जी।
उससे नुकसान ये हुआ है कि पोलैंड और बाकी जो कुछ कंट्रीज़ हैं आ, इनके यूरोपियन यूनियन के, उनमें इतना ग्रेन पहुंच गया है, इनटेक तो हो गया, आ गया, लेकिन वो बाहर नहीं निकल पाया है, उनकी प्राइसें डाउन हो गई हैं। तो उनके जो उनके ऊपर उनके जो किसान हैं, फार्मर्स हैं, वो ज़्यादा उठ खड़े हुए हैं।
जी।
तो ये जो प्रॉब्लम्स काफ़ी हो गई हैं। तो अभी यूएन ने, सेक्रेटरी जनरल ने इस बीच में अपना प्रपोजल लेके आए थे कि ग्रेन डील एक्सटेंड हो, और इसके लिए उन्होंने दो तीन प्रपोजल दिए, जिसमें एक ये भी था कि रशियन बैंक जो इनका एग्रीकल्चरल बैंक है उसको डाल देंगे स्विफ्ट में कि वहाँ से आ, इनका ट्रांजैक्शन इजी हो जाए, या उनका था कि बाकी एक दो अमेरिकन बैंक या और किसी बैंक के थ्रू किया जाए, जो कि पॉसिबल नहीं था रशिया के लिए करना, क्योंकि पूरा सिस्टम चेंज हो जाता। तो इस वजह से उन्होंने रिजेक्ट कर दिया कि आज इतना हमने एक्सटेंड किया, डील की, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ है।
जी।
तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम इसकी आई है, जो पूरा देश, दुनिया और यूरोपियन कंट्री सबको जो है देखना पड़ेगा। तो एक ये चीज़ है जो अभी वहाँ चल रही है। दूसरी चीज़ अगर आप देखें वहाँ पर जो यूक्रेन का ऑफेंसिव है वो आगे नहीं बढ़ पा रहा है।
जी।
अब यूक्रेन ने दो चीज़ें कॉन्सेंट्रेट की, एक बखमुत में वो कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं और इसलिए बेसिकली वो चाहते हैं कि रूस का जो यूक्रेन का रास्ता है वो बंद करें, और यूक्रेन पर वो, वो कह रहे हैं कि हम यूक्रेन को थ्रेटन करेंगे जिससे कि ये आ, यूक्रेन के ऊपर ये सॉरी यूक्रेन नहीं क्रीमिया के ऊपर क्रीमिया के ऊपर प्रेशर डालेंगे सो that divide हो जाए रशिया। क्रीमिया के लिए भी वहाँ भी एक फ्रंट खोल दें और बाकी नीचे तो है। तो क्रीमिया के ऊपर फोकस करने के लिए, लेकिन वहाँ पर इनको ज़्यादा कुछ मिल नहीं पा रहा है अभी। ब्रिज उन्होंने डिस्ट्रॉय किया, ब्रिज उन्होंने डिस्ट्रॉय क्या किया, मतलब आपने देखा उसकी न्यूज़ की ब्रिज <clears throat> breach कर दिया था उसको, लेकिन उसको उन्होंने रिपेयर करके और वहाँ वो चल रहे हैं। लेकिन उसका नुकसान ये हुआ कि पुतिन और एग्रेसिव हो गए इनके ऊपर।
जी।
दूसरी चीज़ जो इन्होंने किया है कि इन्होंने जो पहले कहते आ रहे थे कि ऑफेंसिव पहले शुरू की थी इन्होंने जून में, उस ऑफेंसिव से कुछ खास हुआ नहीं, प्रोग्रेस नहीं हुआ।
हुआ नहीं जी जी।
बहुत देखिए जैसे अभी की जो न्यूज़ थी, इन्होंने खुद का, इनका कहना है कि इन्होंने पाँच किलोमीटर या छः किलोमीटर पिछले हफ्ते में या दस दिन जो दो हफ्तों में आगे बढ़े हैं। तो पाँच किलोमीटर चार किलोमीटर उतने खाली इलाके में जहाँ गांव देखते हैं आप यूक्रेन में कितनी दूर दूर पर हैं, कोई ख़ास चीज़ नहीं है, आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं। लैंड माइंस और जो अटैक्स इनके स्टैंड ऑफ अटैक्स हैं, मतलब आर्टिलरी मिसाइल्स और बाकी इसकी रशिया की, तो ये जो है ऑफेंसिव कुछ खास नहीं चल पाया। और इसलिए दो तीन चीज़ें जो मेन हो गई हैं, अब यूरोप में भी आवाज़ उठने लगी है कि भाई हमने इतने मिलियंस ऑफ बिलियंस दिए, इतनी ज़्यादा हमने इनको टैंक्स और आर्मर्ड पर्सनल कैरियर और मिसाइल्स और पैट्रियट से लेके जो इतनी मिसाइल्स दी गई, आप लेपर्ड टैंक्स जो इतने बड़े टैंक्स माने जाते हैं, पैट्रियट इतनी बड़ी मिसाइल मानी जाती है, जैवलिन एंटी टैंक वेपन्स इनको दिए गए, इनको जो है आप देखिए स्मॉल आर्म्स मतलब लाखों तो इनके गोले दिए गए, आर्टिलरी के स्मॉल आर्म्स दिए गए इनको। और लेटेस्ट देखिए स्टॉर्म शैडो मिसाइल्स दी गई, पैट्रियट टैंक्स दिए गए, लेकिन हुआ क्या, इतना देने के बावजूद मिला कुछ, हो कुछ नहीं, ग्राउंड पर कुछ नहीं हो रहा है।
जी।
तो यूरोप में भी आवाज़ उठ रही है कि अब हमें ऑडिट करना चाहिए कि हो क्या रहा है।
जी।
और इसी बीच में अभी भी चूंकि देखिए यूक्रेन का आप हिस्ट्री देखिए, करप्शन के मतलब वहाँ की पूरी गवर्नमेंट से लेकर नीचे तक करप्शन में ही थे, और अभी भी वो पॉइंट आ रहा है कि करप्शन जो है अभी भी वहाँ चल रहा है, जो पैसे आ रहे हैं वो इधर उधर जा रहे हैं।
जी। जी।
इसलिए एक आवाज़ उठी है यूरोपियन यूनियन में कि भाई ये एक ऑडिट कराइए कि ये हो क्या रहा है।
जी।
तो ये चीज़ें जो है थोड़ा देखना वहाँ पर बहुत ज़्यादा वो नहीं हो रहा है, लेकिन यही चल रहा है। अभी हुआ क्या लेटेस्ट देखिए, वो क्रीमिया में इन्होंने अटैक्स किया ड्रोन्स भेज करके यूक्रेन ने, जो कि मार गिराया ग्यारह बारह सत्रह बजे थे, ग्यारह बारह इन्होंने मार गिराए। लेकिन रूस ने जो है, और इसके साथ इन्होंने अभी जो और कर दिया है इन्होंने कि ये कहते हैं कि हमें और मिसाइल्स चाहिए, एंटी अपना एयरक्राफ्ट वेपन्स चाहिए, तो ये अभी भी वेपन्स मांगे जा रहे हैं। और इनको बड़ा क्लियरली ये भी बोला गया कि भाई आप ऐसा नहीं है कि हमारे पास पूरी दुकान खुली हुई है, रिजर्व्स भी हमारे कम हो रहे हैं, तो कितना इनको दिया जाए उस पर अब थोड़ा सा डिबेट होने लगा है यूरोपियन यूनियन में भी और वहाँ भी।
जी।
हालांकि लेटेस्ट है कि 400 मिलियन डॉलर का और अभी यूएसए ने उनको देना है लेटेस्ट जो परसों की न्यूज़ आई थी।
जी।
लेकिन एक और चीज़ बड़ी क्लियर की है अमेरिका ने, परसों की न्यूज़ देखिए, अमेरिका ने बड़ी क्लियरली पेंटागन ने, व्हाइट हाउस ने बोला है कि अमेरिका सपोर्ट नहीं करता है यूक्रेन का कि वो रूस के अंदर अटैक कर रहे।
जी।
ये बड़ा क्लियरली उन्होंने बोला है क्योंकि रूस ने बोल दिया था कि अगर हमारे के अंदर ये वेपन्स आएंगे तो हम डायरेक्ट अपने ऊपर ये अटैक मानेंगे।
जी।
तो ये जो है चीज़ काफ़ी प्रॉब्लम अभी हो रही है यूक्रेन के लिए। और इसमें यूक्रेन ने भी ट्राई किया अटैक करने के लिए क्रीमिया में, ब्लैक सी में, उसने कुछ बाईस तेईस जुलाई को, तो उसमें भी काफ़ी उनका नुकसान हुआ क्योंकि वो ड्रोन्स उनके काफ़ी दबा दिए गए। तो इस वजह से मुझे लग नहीं रहा है कि ये कुछ मिल पा रहा है जितना इनको चाहिए, जो ये सोचते थे कि इनके ट्रेन करके आए हैं लोग और ये आगे बढ़ पाएंगे सब चीज़ें लेने के लिए।
जी।
अब रशिया ने देखिए उसके साथ क्या किया है, रशिया ने अपनी ऑफेंसिव बढ़ा दी है। जहां इसने ये ग्रेन डील से बाहर आ गया रशिया, तो सबसे पहला काम उसने किया है कि ओडेसा पोर्ट पर अटैक करना। और ओडेसा पोर्ट में इनके ग्रेन डिपोज बहुत ज़्यादा थे, वेयर हाउसेस तकरीबन सात आठ थे, जिसमें कहा जा रहा है कि सात तो उसने डिस्ट्रॉय कर दिए हैं इस बेसिस पर कह के कि इन वेयर हाउसेज में एमुनिशन स्टोर हो रहा था।
जी। जी।
रूस ने भी बोला है कि जो जहाज़ इनके लेके जा रहे थे, चेकिंग तो हो रही थी, फिर भी चोरी छुपे उसमें कुछ हथियार आ रहे थे जो यहाँ पर स्टोर किए जा रहे थे, जो ग्रेन्स लेके शिप्स जा रही थी।
जी।
तो ऐसी चीज़ हैं जिनको लेकर के आ, ये काफ़ी बड़ा नुकसान है एक्चुअली। छः सात अगर वेयर हाउसेज डिस्ट्रॉय हो गए तो वहाँ तो इनके पास कुछ है नहीं, स्टोर कहाँ करेंगे अगर ग्रेन ले भी जाएँ तो, पहली बात तो इसके ऊपर भी काफ़ी बड़ी वो है।
जी।
रूस ने बड़ा क्लियरली बोल दिया कि हमारा स्पेशल ऑफेंसिव चलता रहेगा, तो वो वो भी रुकने के नाम नहीं ले रहे हैं। और अभी रूस के बीच से बात उठी है कि हम जो है इंफ्रास्ट्रक्चर पर दे रहे हैं, ऑयल डिपोज पर, ऐसे उस पर हम लॉजिस्टिक सेंटर पर कर रहे हैं, अब हमें अनकन्वेंशनल टारगेट्स हैं उन पर भी करना चाहिए। कहने का मतलब कि जो जितनी भी चीज़ें बाकी बची हैं उनको भी आप डिस्ट्रॉय कीजिए, तब जा कर के इनको इफेक्ट होगा।
जी।
तो मतलब अगर वॉर यहाँ पर आ जाएगी तो आप समझ लीजिए कि कितना नुकसान इसमें हो सकता है।
जी।
भले ग्राउंड पर वो पाँच किलोमीटर जैसे कह रहे हैं यूक्रेन को मिल भी जाए, लेकिन डिस्ट्रक्शन इतना हो जाएगा तो फिर आगे क्या होगा।
जी।
ये कि बहुत बड़ी बात है जो कि दोनों तरफ से इसमें कुछ <clears throat> सोच नहीं पा रहा है या सोच नहीं रहे हैं लोग आगे बढ़ने के लिए पीस उस पर।
बिल्कुल। जी। जी। जी।
दूसरी बात, न्यूज़ जो अमेरिका की है उसमें कहा जा रहा है कि चोरी छिपे चीन से स्पेयर्स अभी भी पहुंच रहे हैं वहाँ।
जी।
ये भी कहा गया है कि कुछ कंपनीज अमेरिका की भी हैं जो अभी भी डील कर रही हैं Russia से।
जी।
उन कंपनीज ने भी बोला कि भाई हमारे ऑलरेडी थी पहले की, तो हम कमिटमेंट वही कर रहे हैं, हमें जो पैसे मिल चुके, पैसों की जो हमें मिलने थे।
जी।
तो मतलब ये ऐसा नहीं है कि कोई चीज़ रुकी है, ये चीज़ बढ़ती जा रही है और लग नहीं रहा है कि कोई चीज़ इतनी जल्दी रुक पाएगी।
जी।
नाउ अभी जो है जो Russia ने बड़ा क्लियरली बोला है कि उसने अपना प्रोडक्शन बढ़ा दिया है और फैक्ट है कि बढ़ा दिया है उसने जितने मिलिट्री इक्विपमेंट है उसका। जो इन्होंने क्लस्टर बॉम्ब्स की बात हुई थी कि अमेरिका देगा, उसके ऊपर काफ़ी, क्योंकि वर्ल्ड में ऑलरेडी इसके ऊपर कन्वेंशन है 87 की, जिसमें कि ये यूएन कन्वेंशन है, उसमें कि उसमें क्लस्टर बॉम्ब्स नहीं यूज़ होंगे, कि डैमेज बहुत होता है। कई जगहों पर क्लस्टर बॉम्ब यूज़ हुए और उसके बाद सालों तक लोगों लोगों के नुकसान होते रहे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अमेरिका उसका सिग्नेटरी नहीं है।
जी।
लेकिन चूँकि इसके अगेंस्ट अमेरिका में भी बोला गया, तो अभी यूक्रेन ने बोला है कि हम खाली यूज़ करेंगे इन्फेंट्री के अगेंस्ट इनके जो है रूस के, जिसके ऊपर ये काफ़ी इफेक्टिव होगा। तो ऐसे करके जो चीज़ें हैं चल रही हैं।
जी।
रूस ने अभी कॉन्स्क्रिप्शन की ये जो पहले सत्ताईस रखी थी अपनी मिलिट्री कॉन्स्क्रिप्शन की, वो बढ़ा के तीस साल कर दी है। तो और भी लोग मतलब उनको ये लेंगे अपनी मिलिट्री में।
जी।
जहाँ तक पुतिन का सवाल है, पुतिन देखिए ऑलरेडी वो अपनी विजिट कर रहे हैं, उन, <clears throat> चीन का उन्होंने बनाया कि चीन की विजिट करेंगे। अभी टर्की की विजिट ऑलरेडी उनकी फाइनल हो की है, हो, <clears throat> हो रखी है, टर्की में उन्होंने जाना है। और उन्होंने एक बड़ा क्लियरली बोला है कि अगर बेलारूस पर कोई अटैक आता है तो मैं उसको हम Russia पर अटैक मानेंगे।
जी।
तो मतलब उसको भी डिटर करने के लिए कि ये कोई जो पहले सोच रहे थे नाटो की हम वो पनिश करें बेलारूस को। अफ्रीकन यूनियन की देखिए मीटिंग अभी हुई है कल परसों, और आज भी चल रही है सेंट पीटरबर्ग पीटर्सबर्ग में। हालांकि इसमें I think तीस बत्तीस या सत्रह अठारह ही कंट्रीज़ के हेड्स आए हैं, लेकिन फिर भी वो आए हैं वहाँ पर। और रूस का कहना है कि बाकी जो है अमेरिका के प्रेशर में नहीं आए, बट उनसे बातचीत है। और मेन जो फोकस है वो है ग्रेन डील की, कि इनके पास ग्रेन्स कैसे पहुंचाएं और रशिया कैसे जो है अफ्रीका की इन कंट्रीज़ में अपना वर्चस्व कायम रखे। तो ये चीज़ें चल रही हैं ऑलरेडी वहाँ पर, तो इनको देखते हुए नहीं लगता कि।
जी।
और दूसरा तीसरा जो वो था वैगनर ग्रुप, उसको भी उन्होंने दबा दिया है पुतिन ने। अब उसका भी आ, कोई खास अता पता नहीं है ना, मैं कहूँगा कि उसका अता पता लगने नहीं दे रहे हैं।
अता पता नहीं है। जी।
तो ये चीज़ें देख करके नहीं लगता कि ये लग <clears throat> कुछ और चीज़ें हो रही हैं और पुतिन अपनी पकड़ जो है मजबूत किए जा रहे हैं, अपने अंदर भी, अपने रशिया के अंदर भी और बाहर भी।
जी। जी।
और इनफैक्ट आप देखिए ता, जो तास की रिपोर्टिंग है उसमें ये कहा गया है कि आ, जो वेपन्स अभी मिले हैं यूक्रेन को, उसके 30% वेपन्स जो हैं ऑलरेडी रशिया ने डिस्ट्रॉय कर दिया है।
जी। जी।
तो अगर ये हालत है, आप सोचिए कि बहुत बड़ी चीज़ है, अगर अगर तीस परसेंट या मैं कहता हूँ कम भी डिस्ट्रॉय हैं तो हो तो गए, जो कि ये समझा जाता था कि इन वेपन्स का कुछ हो नहीं सकता।
जी। जी। जी।
तो ये जो चीज़ें हैं ये एक बहुत बड़ी चीज़ है जो सोचने पर मजबूर करती है नाटो को और अमेरिका को कि कितने वेपन्स दें और आगे अभी उनका आ, होगा क्या।
जी।
दूसरा आ, जो आ, जिनका रशिया और चाइनीज चाइना के देखिए डेलीगेट्स नॉर्थ कोरिया को विजिट किए हैं अभी, उनके अभी भी कल ही या परसों इनके रशिया के जो मिलिट्री चीफ थे वो गए थे नॉर्थ कोरिया में, तो वहाँ भी इनका चल रहा है नॉर्थ कोरिया और चाइना का।
जी।
आ, उसमें मैंने अफ्रीका का आपको बता ही दिया कि वहाँ पर चल रहा है। सो ये जो है आ, आप आ, ये समझिए कि अब जो जितना कुछ हो रहा है डिस्ट्रक्शन ज़्यादा तो यूक्रेन में ही हो रहा है क्योंकि स्टैंड ऑफ जो मिसाइल्स और बाकी अटैक चल रहे हैं सब नुकसान तो वहाँ पर हो रहा है ड्रोन से <clears throat> और बाकी चीज़ें से।
जी। जी। जी।
दूसरी चीज़ एक और आई है, ये यूएस ने ही न्यूज़ दी है, इनफैक्ट इंग्लैंड की भी एमआई की भी न्यूज़ है कि रूस जो है अमेरिकन जो सॉरी ईरान से जो ड्रोन्स ले रहा था उसकी अब प्रोडक्शन अपने यहाँ को प्रोडक्शन के लिए बना रहा है ऑलरेडी।
जी। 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 जी।
इन सारी चीज़ों का जो फ़र्क जो है ये तो पढ़ना ही पढ़ना है आगे चल करके।
जी।
दूसरी बात रही इसकी कि जो ड्रोन्स आए, डेफिनेटली एक ये बात है कि आ, कुछ ड्रोन्स ज़रूर पहुँचे हैं यूक्रेन के Moscow में पहले भी पहुंचे थे, Moscow के इन एंड अराउंड, और हमने तब भी कहा था। लेकिन ड्रोन्स को देखिए आप रोक नहीं सकते। ड्रोन्स आप कितना आयरन डोम वाला कर्टन भी लगा दीजिए जो इजराइल का है, ड्रोन्स इतने छोटे हैं, इतने लो फ्लाइंग पर हैं कि उनको आप रोक नहीं सकते। लेकिन फिर भी कोई इतना डैमेज नहीं हुआ, डिस्ट्रॉय भी कर दिया रूस ने उसको। तो ये बहुत कोई आ, ऐसी विचलित करने वाली बात और उसके लिए नहीं है। तो इस वजह से जो है अब और, और दूसरा ये देखिए, अभी इसने फोकस रूस ने भी चेंज कर दिया अपना। अब वो डोनेस्क लेकर के और इधर साउथ में तो चल ही रहा है, बखमूत चल ही रहा है, डोनेस्क में उसने फोकस कर दिया, ओडेसा में ऑलरेडी उसने अपनी चीज़ें फायर करना शुरू किया।
जी।
इनफैक्ट 26 तारीख परसों की, कल या परसों में ही उसने फायर किया हुआ है। देखिए कीव पर भी फायर उसने मिसाइल दागे हैं, इसमें ओडेसा में भी और डोनेस्क रीजन में भी कुछ जगहों पर।
जी। जी।
तो ये जो है अब, और ऐसा कुछ नहीं कहने देखने को मिल रहा है कि यूक्रेन ने कोई बहुत बड़ा अटैक कहीं किया और बहुत कुछ कैप्चर कर लिया, कहीं ऐसी न्यूज़ नहीं आ रही है।
जी।
तो एक ऑफेंसिव और एक सेकंड ऑफेंसिव या कितनी ऑफेंसिव चलेगी, ये कुछ अब समझ में नहीं आ रहा है, ना नाटो के ना यूक्रेन के, और Russia तो खैर अपना वो जानता है।
जी।
इसलिए मुझे लग रहा है कि आ, कुछ न कुछ ये पीस वाली बात अब आएगी आगे।
जी।
तीसरी चीज़ जहाँ तक इकॉनमी की बात है, देखिए Russia का बैकबोन ये तोड़ नहीं पाए रशियन इकॉनमी की। और अभी जो है, जो मैं अभी बात कर रहा था, जो परसों से अफ्रीकन कंट्रीज़ की मीटिंग चल रही है सेंट पीटर्सबर्ग में, आज शायद एड्रेस कर रहे हैं पुतिन, उसमें उस एक फोकस उनका ये भी है कि ये इन कंट्रीज़ के साथ मिल करके डॉलर को और कमज़ोर किया जाए।
जी।
दैट मीन ट्रेड जो है हम और करेंसी में करें, गोल्ड से लेकर के बाकी उसमें, और डॉलर को हम कमज़ोर करें। तो एक ये भी चीज़ ये लेके चल रहे हैं। सो ये जो है, और रूस ये कह रहा है कि लुहांस्क में हम एडवांस कर रहे हैं। तो ये जो चीज़ें जो खबर आ रही हैं, क्योंकि इतनी ज़्यादा आती नहीं थी पहले, तो इस वजह से थोड़ा इसमें चूँकि प्रोग्रेस नहीं है, और अगर नुकसान किसी का हो रहा है तो यूक्रेन का ही हो रहा है, और यूक्रेन अगर हो रहा है तो नाटो और अमेरिका का हो रहा है। और धीरे धीरे एक समय आएगा कि जो मैं पहले से कह रहा हूँ, वॉर फटीग जो है ये धीरे धीरे आएगी, सब में आएगी, इंक्लूडिंग नाटो में आएगी कि अब बहुत हो गया, कितना चलेगा।
जी। वो हो जाएगी। जी। जी। जी।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।